अच्छा, अब हम लोगों ने यूनिट सेल की डेफिनेशन देख ली। अब देखिए जो यूनिट सेल होता है उसमें कुछ चीजें होती हैं, जैसे छोटी-छोटी टर्मिनोलॉजी है, इसको क्लियर करेंगे। जैसे सेल फेसेस क्या होते हैं, पहले समझ लीजिए, मैं डायग्राम से समझा दूं और फिर आपको चीजें बहुत आसान है, क्लियर हो जाएंगी, लेकिन बस मुझे पूरा सुनिए। सेल फेसेस क्या होती हैं? सेल फेसेस, जो यूनिट सेल होता है उसकी जो फ्लैट सरफेसेस होती हैं उनको हम लोग बोलते हैं सेल फेसेस। अब जैसे देखिए, मैं अगर एक यूनिट सेल में आपको ये दिखाऊं इस तरीके से, ये क्यूबिक सिस्टम है। अब क्यूबिक सिस्टम क्या होता है वो बताऊंगा अभी आपको थोड़ी देर में, थोड़ी देर में आपको बताऊंगा। जैसे ये है, तो यहां पर देखिए ये जो आपका ये, ये फ्लैट सरफेस है, तो इसको हम क्या बोलेंगे कि ये सेल फेस है, सिंपली फेस बोल देंगे। ये है, जैसे ये वाला कलर, कलर चेंज कर दूं तो जिससे आपको डिफरेंशिएट कर पाओ, तो देखिए जैसे ये वाला पोर्शन है तो ये भी सेल फेस है, ठीक है। तो जो फ्लैट सरफेसेस होती हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेल फेसेस। एक चीज होगी। फिर आता है दूसरा, अभी एक साथ लिखेंगे सब चीज। फिर आता है सेल एजेस। सेल एजेस क्या होते हैं? तो देखिए क्या होता है, सेल एजेस क्या होते हैं, जिसको हिंदी में हम कहें किनारा। तो ये वो रीजन है जहां पे दो फेसेस वो क्या करती हैं, इंटरसेक्ट करती हैं। तो region where two faces intersect. अब जरा यहां पे देखिए, मीट भी कर सकते हैं, इंटरसेक्ट भी कर सकते हैं। तो ध्यान से देखिए कि जैसे इसको देखिए आप, तो एक जैसे अगर मान लीजिए ये देखिए एक फेस ये है और एक फेस ये ग्रीन वाला है, तो देखिए जहां पे ये, जहां पर ये दोनों इंटरसेक्ट कर रही हैं, मीट कर रही हैं, तो ये आपका सेल का एज है, ये सेल का एज है, ठीक है ना। अब आप देखिए कि जैसे ये वाला है और नीचे वाला है, तो ये वाला जो हो गया ये, ये आपका क्या हो गया, सेल एजेस है। तो सेल एजेस क्या होते हैं, जहां पर, जहां पर दो फेसेस, दो फेसेस वो क्या कर रही हो, मिल रही हो। आप रूम में जब भी देखेंगे, अपने रूम में देखेंगे तो देखिए छत और एक दीवार जहां मिलती है तो एक आपको एज मिल जाता है, किनारा मिल जाता है। अपने रूम की तरफ देखिए इस समय, तो जहां पर छत की दीवार और जो वर्टिकल दीवार है वो जहां मिलेगी वो आपको एजेस मिल जाएंगी। तो वेयर टू फेसेस इंटरसेक्ट, तो ये हो गया आपका सेल एजेस। इसके बाद, इसके बाद आता है कॉर्नर्स। सेल कॉर्नर क्या होता है, सेल कॉर्नर क्या होता है। अब देखिए जो सेल कॉर्नर होता है तो region where three faces meet, जहां पर तीन फेसेस मिलती हैं। अब आप देखिए फिर अपने रूम की तरफ देखिए, अब मैं अभी आपको रूम तो नहीं दिखा सकता, तो आप रूम की तरफ देखिए, कॉर्नर में देखिए तो आप देखिए दो वर्टिकल दीवारें, जो खड़ी दीवारें हैं वो, और एक छत वाली दीवार, वो जहां मिलेंगी वो कॉर्नर होगा। तो इस, इस डायग्राम में आप देखेंगे, इस डायग्राम में देखिए ये कॉर्नर है, ये कॉर्नर है आपका, ये, ये कॉर्नर है, ये कॉर्नर है, ये कॉर्नर है। तो ये चीजें आपको आइडिया होना चाहिए। Cell faces, flat surface, edges जहां पे दो फेसेस क्या कर रही हैं, इंटरसेक्ट कर रही हैं, कॉर्नर, कॉर्नर जहां पे तीन फेसेस मीट कर रही हैं तो वो क्या हो जाएगा, सेल कॉर्नर हो जाएगा। फिर एक आता है interfacial angles.
इसको एक्सियल एंगल्स भी बोलते हैं। तो यह है angle between two adjacent faces, दो फेसेस के बीच का, दो फेसेस के बीच का एंगल। तो यहाँ पर देखिए मैं इसका एक डायग्राम आपको दिखा दूँ तो उससे आपको चीजें क्लियर हो जाएँगी। जैसे ये देखिए, ये थोड़ा इसको बड़ा कर दूँ, ये इसमें देखिए, ये तो देखिए, अब मतलब अब इसको मैं ऐसे दिखा दूँ तब भी आपको समझ में आ जाएगा। जैसे एक फेस ये है, एक फेस ये है, तो ध्यान दीजिएगा कि एक ये वाली फेस है, एक ये वाली फेस है, तो इन दोनों के बीच का जो एंगल है, अभी तो 90 डिग्री मैंने बनाया, इन दोनों के बीच का ये 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री ऐसे कर दिया तो 90 डिग्री नहीं है, ये 90 डिग्री है, 90 डिग्री से ज्यादा हो गया। तो दो फेसेस का जो एंगल होगा, जो दो फेसेस का एंगल होगा उसे एक्सियल एंगल भी बोलते हैं और interfacial एंगल भी बोलते हैं, ठीक है। और एक चीज और आपको यहाँ पर आप देखिए, इससे भी आपको समझ में आ जाएगा, ये इस डायग्राम से भी आपको समझ में आ जाएगा कि interfacial angles क्या हैं। तो आपने छोटी-छोटी चीज क्लियर की कि एक यूनिट सेल क्या होता है, एक आपने ये देखा, फिर आपने देखा सेल फेसेस क्या होता है, सेल एजेस क्या होता है, कॉर्नर्स क्या होते हैं, interfacial angles क्या होते हैं, ये आपने देखा, ठीक है। तो पहले ये छोटी-छोटी चीजें हम नोट कर लेते हैं और उसके बाद फिर मैं आपको बताता हूँ कि जो seven systems of crystalline solids हैं वो। तो सबसे पहले यूनिट सेल की डेफिनेशन लिख लेंगे, फटाफट लिखेंगे यूनिट सेल की डेफिनेशन। मेरे ख्याल से ये पढ़ने में आ रहा है। यूनिट सेल की डेफिनेशन लिखेंगे, यूनिट सेल की डेफिनेशन लिखेंगे, ठीक है। Smallest geometrical portion which when repeated and again and again gives the entire crystal. Unit cell की डेफिनेशन है ये, ठीक है। यूनिट सेल की डेफिनेशन हो गई। इसके बाद फिर ये डेफिनेशन नोट करिए, ये डेफिनेशन नोट करिए सेल फेसेस की। सेल पे बस शॉर्ट में लिखिए जैसे मैंने शॉर्ट में लिखा है। सेल फेसेस क्या होते हैं इनकी डेफिनेशन नोट करिए। Cell faces flat surfaces, cell edges where two faces meet denoted as small a small b. Edge length, edge की जो लेंथ होती है उसको हम लोग ए बी सी से डिनोट करते हैं। याद रहे एक्स वाई जेड भी कर सकते हैं, लेकिन जनरली जो प्रैक्टिस में है small a small b small c, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए कि जब भी हमको लेंथ लिखना होता है, मास लिखना होता है, तो हम लोग हमेशा क्या करते हैं, न्यूमेरिकल वैल्यू स्मॉल लेटर से लिखते हैं। और जब हमको नाम देना पड़ता है पॉइंट ए या किसी बॉडी का नाम, तो capital A capital B capital C, ठीक है ना, ये चीज पता होनी चाहिए। तो सेल एजेस है where two faces meet, corner where three faces meet, interfacial angle, और इसको एक्सियल एंगल भी बोलते हैं, और एक्सियल एंगल्स, फटाफट इसको नोट करिए, छोटी छोटी चीजें हैं। ठीक है, मेरे ख्याल से नोट कर लिया होगा। देखिए मैं छोटी छोटी चीजों पे भी काफी फोकस करता हूं, क्योंकि फिर अगर छोटी चीजें क्लियर नहीं होगी तो आगे बहुत मुश्किल आएगी। और आपको पता होना चाहिए कि जब मैं छोटी चीजें क्लियर करता हूं तो मैं डिफिकल्ट चीजें भी खूब बताता हूं, क्योंकि मैंने आपको छोटी छोटी बात सिखाई है तो उनका एप्लीकेशन कहां तक जा सकता है ये मैं बताता हूं। छोटी चीजों के एप्लीके-, छोटी चीजों के एप्लीकेशन से बड़ी चीज बनती है। कोई मशीन बड़ी होती है, बहुत छोटी छोटी मशीन्स और बहुत छोटे छोटे कलपुर्जों से मिलके बनती है, तभी बड़ी मशीन बनती है। ठीक है, तो मेरे ख्याल से ये डेफिनेशन सबने लिख लिया होगा। ये इधर का दिखा देता हूं, denoted as A B C. ठीक है, अब, अब जिसका अगर छूट गया हो, अब जिसका छूट गया हो तो वो परेशान ना हो, बाद में वीडियो पॉज करके लिख लेना। ठीक है, अब मैं जब तुमसे बात करने जा रहा हूं, बहुत टेक्निकल बात करने जा रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना। मैं सबसे कह रहा हूं, जितने बच्चे भी क्लास कर रहे हैं या बाद में जितने बच्चे रिकॉर्डेड लेक्चर मतलब, अ, बाद में करेंगे, अभी सो गए होंगे, नन्हे मुन्ने बच्चे हैं, रात काफी हो गई है, सो गए होंगे, तो उन बच्चों से भी कह रहा हूं कि अब जो कहने जा रहा हूं उसको बहुत ध्यान से सुनिएगा, अदरवाइज आगे पूरे चैप्टर में आप कंफ्यूज रहेंगे। अब मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि देखिए, हम जब ये बनाते हैं तो ध्यान दीजिएगा कि जैसे हमने कोई यूनिट सेल बनाया ऐसे, अब यूनिट सेल कैसे बनते हैं ये सब बताऊंगा आपको, लेकिन पहले तो कुछ चीजें बतानी है, बेसिक टर्मिनोलॉजी। तो हम लोग नॉर्मली एज लेंथ को क्या करते हैं, एज लेंथ को ए बी सी ऐसे बोल देते हैं। अब एज लेंथ को हम ए बी सी नॉर्मली बोलते हैं, ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात कह रहा हूं। तो ये जो ए बी सी हम बोल रहे हैं, ये जो ए बी सी हम बोल रहे हैं, मेरा ये कहना है, मेरा ये कहना है, फिर एंगल alpha बीटा गामा किसको बोलेंगे? तो देखिए ए बी सी आप किसी को भी बोलिए, ए बी सी आप किसी को भी ए बोल दीजिए, किसी को बी, किसी को सी, लेकिन एंगल आप कैसे बोलेंगे इसको जरा ध्यान दीजिएगा कि जैसे आपने लिखा ए बी सी और एंगल लिख लीजिए आप, ए के नीचे alpha लिख लीजिए, बी के नीचे बीटा और सी के नीचे गामा। बहुत ध्यान से सुनिएगा, टेक्निकल बात कह रहा हूं आपसे, ठीक है।
तो आपने क्या किया, ए बी सी लिख लिया, alpha बीटा गामा लिख लिया, ये एंगल लिख लिया। अब ध्यान देंगे सब लोग, मेरा ये कहना है कि क्या होगा, ए और बी, जिन, जिन एजेस को आपने ए और बी कहा है, जिन एज लेंथ को आपने ए बी कहा है, उनके बीच का एंगल गामा होगा। ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, ए के नीचे alpha छोड़ दो, बी के नीचे बीटा छोड़ दो, ए और बी के बीच का एंगल गामा होगा। तो यहां मैं ए और बी के बीच का एंगल गामा बना दे रहा हूं। ठीक ठीक। अब देखिए कलर चेंज करता जाऊंगा। अब मान लीजिए बी और सी के बीच में लेना है, तो बी के नीचे बीटा, सी के नीचे गामा, दोनों छोड़ दो, बी और सी के नीचे जो एंगल होगा वो होगा alpha. तो बी और सी के बीच के नीचे जो एंगल होगा वो होगा हमारा alpha. ठीक है, याद रखने का तरीका, बी का बीटा छोड़ो, सी का गामा छोड़ो, तो उनके बीच का एंगल होगा alpha. एबीसी आपकी चॉइस है, एबीसी आपकी चॉइस है, लेकिन alpha बीटा गामा आपकी चॉइस नहीं है। ठीक है, और अब ए और सी के बीच में लेंगे तो ए के नीचे alpha, ए के नीचे alpha और सी के नीचे गामा छोड़ दो, ए के नीचे alpha, सी के नीचे गामा छोड़ दो, तो बचा क्या, बीटा। तो इसको ब्लैक कलर से दिखा देते हैं, तो ए और सी के बीच में एंगल होगा बीटा। ये पॉइंट पहले क्लियर कर लीजिए सब लोग। एबीसी किसी को बोलेंगे, लेकिन alpha बीटा गामा आपकी चॉइस नहीं है। इस चीज को सब लोग समझ लो अच्छे से, कोई डाउट हो तो पूछ लो। तो यहां पर ये वाला एंगल जो होगा, ये वाला जो एंगल होगा, ये हमारा क्या हो जाएगा, बीटा। ठीक है, मैं इसको बल्कि और कलर चेंज करके, अ, बना देता हूं, अ, इस कलर से लिख देता हूं। ये एंगल जो है ना, ये हो जाएगा बीटा। ठीक है, शायद दिख रहा होगा। तो अब मैं इस फिगर को थोड़ा और बड़ा कर देता हूं, इसको सब लोग जरूर लिख लीजिए, और इसमें कोई डाउट हो इसको नोट करिए, इसमें कोई डाउट हो तो मुझसे पूछ लीजिए। कोई डाउट हो मैं आपका मैसेज देखता हूं, कोई डाउट हो, जो नए बच्चे हैं उनको बता दूं कि 9026167448 पर ही मुझे मैसेज करना है, ठीक है ना, चैटिंग में यूट्यूब की चैट से नहीं मैसेज करना है, ठीक है ना।
इस लेक्चर को और डिटेल में पढ़ने के लिए आप मुझसे कांटेक्ट करें, whatsApp मैसेज करें या एसएमएस करें, जो नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा है।